आज हम लोग world history स्टार्ट कर रहे हैं और इसमें देखेंगे कि world history के जो जितने सारे शहर का जो विकास हुआ किसी सभ्यता के से ही हुआ और इस सभ्यता का जो कि पदार्पण कैसे हुआ, किस नदी के किनारे फली फूली, है ना। तो ये सारे जितने भी डाउट्स होते हैं pgt history के, मैं सारे एस्पेक्ट को इसमें क्लियर करूंगा और हम कोशिश करेंगे कि जितने सारे सवाल बन सकते हैं, जो जितने भी KVS में पूछे जाएंगे या और किसी एग्जाम में पूछे, TGT हो गया, TGT हो गया, PGT हो गया, इसके बहुत सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। यकीन माने आप इस सीरीज को देखें, इसका मैंने जिस जैसा डिस्क्रिप्शन लिया है आपको इससे बहुत ही सहायता मिलेगी, ठीक है। तो चलिए, इसमें कोई पेड वगैरह सब नहीं होगा, मैं फ्री में ये आपको ऐसा कराऊंगा कि आपका शायद pgt का history में कर, कंप्लीट कराने का प्रयास करूंगा, ठीक। तो चलिए हम लोग बिना समय गंवाए स्टार्ट करते हैं। पहली, पहला सवाल है कि दजला फरात नदियों के किनारे किस सभ्यता का विकास हुआ। चलिए हम लोग क्वेश्चन देख लिए। तो इसका पहले यहाँ से हम लोग देखते हैं। कहता है कृषि की, अब कहता है कि कृषि की उत्पादन की अधिकता से जटिल मानव या समाजों के का अभ्युदय का उदय हुआ। नदी घाटी में कई सभ्यता उभर कर आई। पीली नदी चीन, सिंधु नदी भारत, नील नदी मिस्र, दजला फरात मेसोपोटामिया के बीच उभरने वाली नदी घाटी सभ्यताएं अवस्थाओं में अस्थायी योगदान देती है, ठीक है। मेसोपोटामिया सभ्यताएं दजला फरात नदियों के किनारे पर विकसित हुई थी, जो आज इराक और कुवैत में है। <coughs> इसका आधुनिक नाम ग्रीक से मध्य मेसो और नदी मेसोपोटामिया के लिए आता है। इसका शाब्दिक अर्थ दो नदियों के बीच का देश है। वे नदियों, वे नदियां दजला और फरात है। इस प्रकार यह स्पष्ट होता है कि मेसोपोटामिया सभ्यता दजला फरात नदियों के किनारे विकसित हुई थी। तो हम कह सकते हैं कि ये जो है कि दजला फरात नदी जो है किस नदी के किनारे जो कि विकसित हुई थी, तो दजला फरात नदी हम लोग का तो कहेंगे तो मेसोपोटामिया नदी के की सभ्यता थी, है ना। तो चलिए हम लोग दूसरा सवाल को देखते हैं। मेसोपोटामिया की मेसोपोटामिया की पहली भाषा, ज्ञात भाषा क्या थी? तो देखिए सुमेरियन है, अभी हम लोग इसको नहीं मारेंगे, अक्काडियन है, आरमाइक है, यहूदी है, है ना। तो चलिए इनका जो कि हम लोग पहले क्वेश्चन को देखते हैं कि इसका डिस्क्रिप्शन को देखते हैं। डिस्क्रिप्शन देखने पर ही हमको पता चलेगा कि मेसोपोटामिया की कौन सी भाषा जो है कि थी। चलिए, मेसोपोटामिया भाषा की पहली ज्ञात भाषा सुमेरियन थी।
मेसोपोटामिया की के दर्ज इतिहास की शुरुआत शहरीकृत दक्षिण के सुमेर और अक्कड़ कहा जाता है था। दो सौ ईसा पूर्व के बाद जब बेबीलोन एक महत्वपूर्ण शहर बन गया तो दक्षिणी क्षेत्र के बेबीलोनियों शब्द का प्रयोग किया जाने लगा। लगभग ग्यारह सौ ईसा पूर्व से जब असीरियन ने उत्तर पर अपना राज्य स्थापित किया, इस क्षेत्र को असीरिया के नाम से जाने जाना, जाने, जाना जाने लगा। मेसोपोटामिया की भूमि की पहली ज्ञात भाषा सुमेरियन थी। चौबीस सौ ईसा पूर्व के आसपास अक्काडियन बोलने वाले के आने पर धीरे धीरे अक्काडियन द्वारा बदला बदला, बदल दिया गया। यह भाषा सिकंदर के समय 336 से 323 ईसा पूर्व तक फलती फूलती रही, जिसमें कुछ क्षेत्रीय परिवर्तन हुए। चौदह सौ ईसा पूर्व से आरमाइक भी इसमें मिल गया। यह भाषा हिब्रू के समान एक हजार ईसा पूर्व के बाद व्यापक रूप से बोली जाने लगी। यह भी इराक के कुछ हिस्सों में बोली जाती है। इसलिए यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि मेसोपोटामिया की पहली ज्ञात भाषा सुमेरियन थी। कौन सी थी? तो सुमेरियन थी। तो हम यहाँ पर आएंगे तो इसको कौन सा भाषा टिक कर सकते हैं सर? तो इसको हम सुमेरियन कह सकते हैं। ठीक, हम लोग इसी प्रकार से सारे क्वेश्चन को करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला सवाल मेरा है कि मेसोपोटामिया में मंदिरों को किस रूप में जाना जाता था? इसमें तो बहुत कोई जानते होंगे, है ना, कि किसको क्या गोपुरम, पेगोडा, ऐसे इसको जिगुरत ही कहते हैं। लेकिन चलिए पहले हम इसको पढ़ते हैं तब मारेंगे, ठीक है, है ना। चलिए, मेसोपोटामिया के कहते हैं कि मेसोपोटामिया के प्रत्येक शहर के केंद्र में एक बड़ी संरचना जिसे जिगुरत कहा जाता था। मेसोपोटामिया की जिगुरत मंदिर थे। जिगुरत शहर के मुख्य देवता के समान बनाया गया था। जिगुरत बनाने की परंपरा लोगों द्वारा शुरू की गई, लेकिन मेसोपोटामिया की अन्य सभ्यता जैसे अक्कादियन, बेबीलोनियाई, असूरियाई, है ना, ने जिगुरेट्स का निर्माण किया। जिगुरत्स स्टेप पिरामिड की तरह दिखते थे। उसके पास दो से सात स्तरों या चरणों में कहीं भी होगा। प्रत्येक स्तर पहले छोटा होगा। आमतौर पर जिगुरट्स आधार पर चौकोरे आकार का होगा। माना जाता है कि जिगुरट्स विशाल थे। शायद सबसे पहल बड़ा जिगुरट बेबीलोन में था। जिगुरट के शीर्ष पर भगवान का एक मंदिर था। पुजारी यह बलिदान और अन्य अनुष्ठान करते थे। उन्होंने उन्हें ऊंचा बनाया क्योंकि वे चाहते थे कि मंदिर यथासंभव स्वर्ग के करीब हो। इसलिए हम निष्कर्ष से निकाल सकते हैं कि मंदिर को जिगुरट्स के रूप में जाना जाता है, है ना। तो यहाँ पर हम आएंगे, है ना, मंदिर को क्या कहेगा? मंदिर को तो जिगुरत कहा जाता था। क्या कहा जाता था? जिगुरत। चलिए हम लोग अब नेक्स्ट सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं।
हम्म, एक सेकंड। तो चलिए ये सवाल है, मेसोपोटामिया में कृषि कितना से कितना के बीच शुरुआत हुई, कृषि का जो विकास हुआ है ना। तो आप अभी क्वेश्चन को देख लीजिए, चार हज़ार से तीन हज़ार ईसा पूर्व, पाँच हज़ार से चार हज़ार ईसा पूर्व, छः हज़ार से पाँच हज़ार ईसा पूर्व, सात हज़ार से छः हज़ार ईसा पूर्व। मैक्सिमम ये ही लग रहा है। अब आगे हम लोग पढ़ के देखेंगे कि आखिर कृषि का स्टार्ट जो हुआ कितने ईस्वी के आसपास हुआ है ना। तो चलिए हम लोग देखते हैं। इराक मेसोपोटामिया विविध वातावरण का देश है। उत्तर पूर्व में हरे भरे लहरदार मैदान है जो धीरे धीरे वृक्षों से आच्छादित पर्वत श्रृंखलाओं की ओर बढ़ रहे हैं, जिन्हें जल स्पष्ट जलधारा और जंगली फूल है, जहां फसल उगाने के लिए पर्याप्त वर्षा होती है। यहाँ कृषि सात हजार ईसा पूर्व से छः हजार ईसा पूर्व के बीच शुरू हुई। दक्षिण एक रेगिस्तान है और यहीं पर पहले शहर और लेखन का उदय हुआ। यह रेगिस्तान शहरों का समर्थन करता है क्योंकि यूफ्रेट्स और टाइग्रिस नदियां जो उत्तरी पहाड़ी पहाड़ों से निकलती है, गाद महीन मिट्टी का भार उठाती है। जब वे बाहर आती है तब उनका पानी खेत में छोड़ दिया जाता है तो उपजाऊ गाद जमा हो जाती है। यूफ्रेटस के रेगिस्तान में प्रवेश करने के बाद इसका पानी छोटे चैनलों में बहता है। ये चैनल अपने किनारों को भरते और अतीत में नहर के रूप में कार्य करते थे। आवश्यक पड़ने पर गेहूं, जौ, मटर या मसूर के खेतों में पानी छोड़ा जा सकता था। प्रा, सभी प्राचीन प्रणालियों में दक्ष यह दक्षिणी मेसोपोटामिया की कृषि थी जो अधिक उत्पाद थी, भले ही इस क्षेत्र में फसल उगाने के लिए पर्याप्त नहीं होती थी। इसलिए हम निष्कर्ष से कह सकते हैं कि मेसोपोटामिया में कृषि की जो प्रचलन स्टार्ट हुआ ये सात हजार से छः हजार ईसा पूर्व के बीच हुआ था। ठीक है, तो किसके बीच हुआ था? तो सात हजार से छः हजार के बीच हुआ था। सात हजार से छः हजार के बीच में, इसको याद रखेंगे आप। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। मेसोपोटामिया की लिपि क्या थी, है ना। तो चलिए लिपि क्या थी? तो फन्नी लिपि, चित्रलिपि, भावचित्र लिपि, इनमें से कोई नहीं। मैक्सिमम तो लग रहा है ये भी होना चाहिए, यही होना चाहिए, फन्नी लिपि, है ना, है ना। चित्रलिपि तो सिंधु घाटी सभ्यता की थी, भावचित्र लिपि भी तो वही भावचित्रात्मक लिपि, यानी फन्नी लिपि हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं। तो चलिए अब आगे देखते हैं कि इसका डिस्क्रिप्शन से हमको पता चलेगा कि आखिर एग्जैक्ट है क्या, है ना। कहता है फनी लिपि किलकार किलाकार लैटिन और क्यूनस से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है वेज या फार्मा, जिसका अर्थ आकार। फन्नी लिपि मेसोपोटामिया की लिपि थी। फन्नी लिपि का अक्षर पच्चर आकार के होते थे, नाखून की तरफ होते थे।
मेसोपोटामिया के लोगों की मिट्टी की पट्टिकाओं पर लिखा। एक लिपिक मिट्टी को गीला करता था और एक ऐसे आकार में थपथपाता था जिसे वह हाथ में आराम से पकड़ा जा सकता था। <clears throat> वह सावधानी से इसकी सतह को चिकना करता था। सरकंडे पर के निकूले सिरे के तिरछा काट कर गीली सतह पर पत्थर के आकार के फन्नी संकेत को दबा देता था, जबकि वह अभी भी गीला था। एक बार धूप में सूखने के बाद मिट्टी सख्त हो जाएगी और पट्टियाँ लगभग मिट्टी के बर्तन की तरह अविनाशी होगी। यह एक कीलाकार चिन्ह जिस ध्वनि की प्रतिनिधित्व करता है वह व्यंजन या स्वर नहीं था, बल्कि वाक्य शब्दांश थे। इस प्रकार मेसोपोटामिया लिपिक जो संकेत सीखने थे वे सैकड़ों में चले गए और इस उसे एक गीली गोली को संभालने और उसे सूखने से पहले लिखने में सक्षम होना पड़ा। अतः लेखन का कुशल शिल्प था जिससे, लेकिन इससे भी महत्वपूर्ण यह विशाल बौद्धिक उपलब्धि थी जो किसी विशेष भाषा की ध्वनियों को की प्रणाली को दृश्य रूप में व्यक्त करती थी। इसलिए हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि फन्नी लिपि मेसोपोटामिया की क्या थी? लिपि थी, है ना? यानी कौन लिपि थी? तो हम कह सकते हैं कि ये फन्नी लिपि जो है मेसोपोटामिया की लिपि थी। चलिए हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में बढ़ते हैं। अब कहता है सारगोन एक प्रसिद्ध शासक था। कहाँ का था? सुमेर का, अक्कर का, बेबीलोन का, असीरियन का। तो हम लोग देखते हैं कि पहले उसका डिस्क्रिप्शन देखेंगे और खुद ब खुद इसको सवाल को करेंगे, तो इससे पता चलेगा कि मेरा कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा हाई होगा, है ना। चलिए 2450 से 2250 ईसा पूर्व तक सुमेरिया में अक्कादियों का प्रबुद्ध प्रबुद्ध था। देखिए सरगोन अक्कर एक प्रसिद्ध शासक था। कभी उन्हें कभी कभी एक साम्राज्य पर शासक के लिए रिकॉर्ड किए गए इतिहास में पहले व्यक्ति के रूप में जाना जाता है। सरगोन और उसके वंश तेईस सौ चौंतीस से बारह सौ अठारह ईसा पूर्व ने सौ से अधिक वर्षों तक मेसोपोटामिया पर शासन किया। अक्कर के सारगोन तेईस सौ चौंतीस से बाईस सौ सेवेंटी नाइन ईसा पूर्व के दस्तावेज में अक्कर की घाट में मेलुहा, मगन और दिलमुन के जहाजों का उल्लेख है। मेलुहा की पहचान सिंधु घाटी से है। अक्कर शहर बाद में बेबीलोन शहर बन गया, जो पश्चिम एशिया का एक वाणिज्यिक और सांस्कृतिक केंद्र था। अतः यह निष्कर्ष निकल निकाल सकते हैं कि सरगोन अक्कर का एक प्रसिद्ध शासक था। कहाँ का शासक? सरगोन कहाँ का एक प्रसिद्ध शासक था जी? तो सरगोन को हम अब तो कह सकते हैं ना कि अक्कर का एक प्रसिद्ध शासक था सरगोन, है कि नहीं? तो चलिए नेक्स्ट हम बढ़ते हैं। अगला सवाल है मेरा, अब आगे सवाल है मेरा कि हम्मुराबी की संहिता विभिन्न विषयों पर डेस कानून शामिल किए गए थे। हम्मुराबी कितना? 250, दो सौ बहत्तर, दो सौ बेरासी या 300, है ना। तो हम लोग तो देखते आए हैं कि हम लोग किस तरीके से करते हैं। चलिए, हम्मुराबी कोड एक महत्वपूर्ण कानूनी दस्तावेज है जो विभिन्न अपराधों से संबंधित कानून को निर्दिष्ट करता है, निर्दिष्ट करता है। इसमें दो सौ बेरासी प्रावधान या कानून है। देखिए ये दो सौ बेरासी आ गया ना, है ना। जब जो पारिवारिक अधिकारों, व्यापार, गुलामी करो और मजदूरी से संबंधित मामलाओं को निर्दिष्ट करते हैं। इसे एक पत्थर का उकेर किया पर उकेरा गया है जो हम्मुराबी को सूर्य देवता समस से कोट प्राप्त करके रूप करने के रूप में चित्रित करता है। यह प्रतिशोधात्मक सिद्धांतों पर आधारित पुराने कानूनों का संकलन था। हम्मुराबी कोड में आंख के बदले आंख, दांत के बदले दांत न्याय के रूप में उपयोग किया जाता था। यह दुनिया के सबसे पुराने कानून, पुराने दर्ज कानूनों में से एक है। इस प्रकार हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि हम्मुराबी संहिता विभिन्न विषयों पर दो सौ बेरासी यानी टू एटी टू कानून शामिल थे, है ना। तो इस पर हम अब आएंगे, इसको अब टिक करेंगे कि ये कितना था। हम्मुराबी में दो सौ बेरासी संहिता थी, ठीक है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट सवाल को देखते हैं। चौबीस सौ ईसा पूर्व के बाद किस भाषा ने सुमेरिया भाषा को प्रतिस्थापित कर दिया? सुमेरिया भाषा को जो चौबीस सौ ईसा पूर्व में इसको हटा दिया। तो चलिए अब हम तो देख, देखते आए हैं कि पहले इसको पढ़ेंगे हम, तब देखेंगे, है ना। तो यहाँ हम देखते हैं कि सवाल है, मेसोपोटामिया के शहरीकृत दक्षिण में सुमेर और अक्कड़ कहा जाता था। 2000 ईसा पूर्व के बाद बेबीलोन एक महत्वपूर्ण शहर बन गया। दक्षिणी बेबीलोनियाई शब्द का प्रयोग किया जाने लगा। लगभग ग्यारह सौ ईसा पूर्व में जब अश्शूरियाई ने उत्तर में अपना राज स्थापित किया तो इस क्षेत्र को अस्सुर के नाम से जाने जाने लगा। भूमि की पहली ज्ञात भाषा सुमेरिया थी। चौबीस सौ ईसा पूर्व के आसपास अक्कादी बोलने वालों ने, ने के आने पर इधर इसे धीरे धीरे अक्कादी द्वारा बदल दिया गया। यह भाषा सिकंदर के समय तीन सौ छत्तीस ईसा पूर्व तक फलती फूलती रही, जिसमें कुछ क्षेत्रीय परिवर्तन हुए। चौदह सौ ईसा पूर्व के अरामाइक भी अंदर आया। यह भाषा हिब्रू के समान था। एक हजार ईसा पूर्व के बाद व्यापक रूप से बोली जाने लगी। अब यह अभी इराक के कुछ ऐसे हिस्सों में बोली जाती है। अतः हम निष्कर्ष निकाल कर सकते हैं, निकाल सकते हैं कि चौबीस ईसा पूर्व के बाद अक्कादी भाषा ने सुमेरिया भाषा को क्या किया, प्रतिस्थापित कर दिया। तो कौन सा भाषा किया, तो अक्कादी भाषा ने जो है कि सुमेरिया भाषा को प्रतिस्थापित कर दिया।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मेसोपोटामिया, है ना, मेसोपोटामिया के लोगों ने की पट्टिकाओं पर क्या लिखा था? पत्थर से, लकड़ी से, मिट्टी से या धातु से, है ना। तो चलिए हम इसकी डिस्क्रिप्शन को पहले देखते हैं। लगभग बत्तीस सौ ईसा पूर्व पर लिखी गई पहली मेसोपोटामिया की पट्टिकाओं में चित्र जैसे संकेत और संख्याएँ थी। ये बैलों, मछलियों, रोटियों और आदि की लगभग पाँच हजार सूचियाँ थी। उन सामानों की सूचियों में दक्षिणी के एक शहर उरुक के मंदिरों में लाया और विपरीत किया जाता था। स्पष्ट रूप से लेखन तब शुरू हुआ जब समाज में लेन देन का रिकॉर्ड रखने की आवश्यकता थी, क्योंकि शहर के जीवन में लेन देन अलग अलग समय पर होता था और यह इसमें कई लोग कई तरह के सामान शामिल रखते थे। <clears throat> मेसोपोटामिया लोगों ने मिट्टी की पट्टिकाओं पर लिखा। किस पर लिखा? मिट्टी के पट्टिकाओं पर लिखा। एक लिपिक मिट्टी का गीला को गीला करता था और उस पर ऐसे आकार में थपथपाता था जिससे हाथ में आराम से पकड़ जा पकड़ सकता था। वह सावधानी से इसकी तरह सतहों को चिकना करेगा। सरकंडे नुकीले सिरों तिरछा काटकर वह गीली पत्थर के आकार का किलाकार संकेत को दबा देता था, जबकि वह अभी भी गीला था। एक बार धूप में सूखने के बाद मिट्टी सख्त हो जाएगी और पट्टियाँ लगभग मिट्टी के बर्तनों के अविनाशी होगी। जब धातु टुकड़ों के विपरीत एक लिखित रिकॉर्ड प्रासंगिक बंद हो गया था तो पट्टिकाओं को फेंक दिया गया था। जब वह स्वतः सूख जाती थी तो पट्टिकाओं के संकेतों को दबा दिया जाता था। इसलिए लेन देन में एक मामूली अलग लिखित पट्टिकाओं की आवश्यकता होती थी। यही कारण है कि मेसोपोटामिया स्थलों पर पट्टिकाएं सैकड़ों की संख्या में मिलती है। यह स्रोतों से इस कारण है कि हम मेसोपोटामिया के बारे में इतना अधिक जानते हैं कि हम समकालीन भारत के बारे में जानते हैं। इस प्रकार ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि मेसोपोटामिया के लोगों ने मिट्टी की पट्टिकाओं पर जो है कि लिखा था। किस पर लिखा था? तो मेसोपोटामिया के लोगों ने इसको लिखा था किस पर? तो मिट्टी की पट्टिकाओं पर जो है कि लिखा था, है ना। हम लोग इस प्रकार से जब करेंगे ना तो याद भी रहेगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट को देखते हैं कि अगला सवाल है मेरा, सुमेरिया के लोगों का पालना यूफ्रेटस और टाइग्रिस नदियों का डेल्टा था। यह ये पलना कहाँ पर था? यह किस आधुनिक समय में था? मिस्र में, तुर्की में, इराक में या यूनान में? तो हम लोग इसका पहले डिस्क्रिप्शन को देखेंगे, इससे हमको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि हम लोग को सुमेरिया सभ्यता के बारे में जानते हैं। सुमेरियन सभ्यता सबसे पहले ज्ञात स्थल का सभ्यता का स्थल है। यह मेसोपोटामिया के दक्षिण भाग में टाइग्रिस और यूफ्रेटस नदियों के बीच स्थित है। यह वह क्षेत्र है जो बाद में बेबीलोनिया बन गया और दक्षिणी इराक जो बगदाद से लेकर फारस की खाड़ी तक है, इसलिए केवल विकल्प तीन सही है। सुमेर सुमेरियन सभ्यता के लोग लगभग पहली बार 4500 से 4000 ईसा पूर्व तक गैर सेमेटिक सेमिटिक लोगों द्वारा बसाया गया था, जो सुमेरिया भाषा नहीं बोलते थे। इन लोगों को अब प्रोटो यूफ्रेटस या उबेदियन कहा जाता था। उबेदियन सुमेर में पहली सभ्यता थी, है ना। तो इसी प्रकार से तब हम कह सकते हैं कि ये तो इराक की सभ्यता थी जी। कहाँ की थी? तो ये इराक की सभ्यता थी, है ना। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो अगला सवाल है कि किस बेबीलोन, है ना, सॉरी सॉरी, हाँ हाँ, किस बेबीलोन राजा ने 625 ईसा पूर्व में बेबीलोनियों के असीरियाई शासन से मुक्त कराया था? हम्मुराबी, नेबोदी नेबोनिदस, नेबोपोलसार, नुबद नबूकदनेस्सर द्वितीय किसने किया था? तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं, इससे हमको पता चलेगा कि आखिर ये किसने किया था। बेबीलोन शहर का मेसोपोटामिया कई वर्षों तक एक शहर का राज्य रहा था। अक्कादी साम्राज्य के पतन के बाद शहर पर कब्जा कर लिया गया, एमोरियों द्वारा बसाया गया। 1792 ईसा पूर्व में शहर की सत्ता में वृद्धि शुरू हुई जब महाराज राजा हम्मुराबी ने गद्दी संभाला। हम्मुराबी की मृत्यु के बाद उसके बेटों ने सत्ता संभाली। हालांकि मजबूत नेता नहीं थे और जल्द ही बा, बाबुल कमजोर हो गया। <clears throat> पंद्रह सौ पंचानवे में कासा कासाइट्स ने बाबुल पर विजय प्राप्त की, जिससे 400 वर्षों तक शासन किया। बाद में असुरियाई ने बेबीलोनियों पर अधिकार किया। लगभग 625 ईसा पूर्व राजा नेबोलसर ने अस्सूर साम्राज्य के पतन का लाभ उठाते हुए साम्राज्य को सत्ता बेबीलोन ने वापस ला दिया। नेबोपोलासर नव बेबीलोनियन साम्राज्य के संस्थापक और पहले राजा थे, जिन्होंने 626 ईसा पूर्व में बेबीलोन के राजा के रूप में अपने राज्याभिषेक से लेकर 605 ईसा पूर्व में अपनी मृत्यु तक शासन किया। इस प्रकार हम यह निष्कर्ष पर पहुंच सकते हैं कि नेबोपोलासर बेबीलोनियाई राजा था जो 625 ईसा पूर्व में बेबीलोन के असीरियाई शासन से मुक्त करवाया था, तो है ना। तो यानी कौन करेगा? नेबोपोलासर। किसने किया? नेबोपोलासर था जो असीरियाई शासन से मुक्त कराया था 625 ईसा पूर्व में, है ना। तो चलिए हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं।
अब कहता है कि असीरियाई, असीरियन राजा असर्बनिपाल ने उत्तर में अपनी राजधानी देश में एक पुस्तकालय एकत्र किया। अब यहाँ पर हम लोग इसका डिस्क्रिप्शन को पहले पढ़ेंगे। डिस्क्रिप्शन को पढ़ते हैं तो पहला है कि महान असीरियन राजा जो अप्रवास थे, दक्षिण क्षेत्र बेबीलियन के उच्च संस्कृति के केंद्र के रूप में स्वीकार किया। उनमें से अंतिम असुर निबाल छह सौ अड़सठ से छह सौ सत्ताईस ईसा पूर्व में उत्तर अपनी राजधानी निनवे में एक पुस्तकालय एकत्र किया। उन्होंने इतिहास, महाकाव्य, सुकून, साहित्य, ज्योतिष, स्तुतियाँ और कवियों की पट्टियाँ एकत्र करके भरसक प्रयास किया। उसने अपने शास्त्रियों को दक्षिण की ओर पुरानी पट्टियाँ भेज ढूँढने भेजा, क्योंकि दक्षिण में शास्त्रियों की विद्यालय में पढ़ने और लिखने की किया गया, जो उन्हें दर्जन की संख्या में पट्टिकाओं की नकल करता था। यह बेबीलोन में शहर में ऐसे थे जो पट्टिकाओं का विशाल संग्रह बनाया गया था और प्रसिद्धि प्राप्त की थी। और यद्यपि लगभग अठारह सौ ईसा पूर्व के बाद सुमेरिया बोलना बंद हो गया, फिर भी इसे विद्यालय शब्दावली ग्रंथों और सूचियों की द्विभाषी सुमेरिया और अक्कादियन पट्टिकाओं द्वारा माध्यम पढ़ाया जाने जारी रखा। इसलिए छह सौ पचास ईसा पूर्व में भी दो हज़ार दो हज़ार पूर्व तक लिखी गई पट्टिकाओं, किलाकार पट्टियाँ बोधगम्य और असुर निबाल को पता लगा था कि शुरुआती पट्टिकाओं या उनकी प्रतियाँ कहाँ देखना है। गिलमगेस गिलगमेश और महाकाव्य जैसे महत्वपूर्ण प्रतियाँ बनाई गई लिपिक नाम अपना बताया और तारीख लिखी। कुछ तक, तख्तियों के अंत में असर्ब असर्ब नेपाल का ज़िक्र था। असर्ब नेपाल के पुस्तकालय में विषय के अनुसार समूहीकृत लगभग एक हज़ार ग्रंथ थे, जिनकी मात्रा लगभग तीस हज़ार पट्टियाँ थी। इसलिए हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि असरियन राजा असर्ब नेपाल ने उत्तर में अपनी राजधानी निनवे में पुस्तकालय एकत्र किया था। कहाँ पर किया था पुस्तकालय एकत्र? तो किया था कहाँ पर? कहाँ पर किया था? निनवे में किया था। तो कहाँ किया था? तो ये नीनवे में किया था, नीनवे में, है ना। तो ऐसे तभी और सारे क्वेश्चन हैं, लेकिन हम वीडियो थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, इसलिए हम इसे यहीं पर समाप्त करते हैं। तो आगे हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।